अपना सबय जनेन का हमार राम राम जिस धर्ती पर माशारदा का आर्शिरवाद बरस्ता है जिस खेत्र में राजकुमार राम आये और मर्यादा पुर्दोतम भगवान राम बन गए रुशियों तपस्वियों की पावन स्थली सतना को मेरा शतशत नमन और ये सतना की ही ताकत है ये सतना का ही सामर्त है कि बंदुक की नाली से संगीत के सूर निकलते हैं कि विश्वजप संकटों के घेरे में हैं चारों तरब बंदुक की आवाजे सुनाई दे रही हैं मानवता के लिए भारत जैसे दोवेश आज दुनिया में अपने विचार का प्रभाव प्यादा करने का प्यास कर रहे हैं ऐसे समय सतना की धर्ती से एक ऐसी जोती निकलती है जो बंदुक की नाली से संगीत के सूर निकालती है युद्ध की मानसिक्ता वाले मानव समुदाय को सतना की ध्यरी धर्ती का ये भावती सचक्त संदेश है मैं सभी साथियों को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ सबी कलाकारों को शुब कावनाय देता हूं मुझे ख्षमा करना आप लोग तो भासन सुनने आए होंगे लेकिन आपको मैंने संगीत संगीत में रोल लगा दिया मेरे लिए अच्छा रहा इस दोड़ धूप में कुछ पल ऐसे पवित्र बातावर्ण में बताने का अवसर मिला अभी कुछ दिनों पहले ही मिजे चित्रकूट में एक संग समागम में जाने का सौभाग मिला था आज यहां सतना में जनता जनारदन के दर्शन हो रहे हैं यह मेरे लिए दोहरे सौभाग की बात है मेरे परिवार जनों यह संतों और देश की जनता का अशिरवाद है कि आज भारत का गवरो विश्व में नई बुलंदी पर पहुँचा है आज पुरे विश्व में भारत का डंका बज रहा है यह आपके एक वोट ने ऐसा कमाल किया है कि देश के दुश्मनों के होसले पस्त है इस बार भी MP ये चुनाव में आपका हर वोट त्री शक्ती की ताकत से भरा हुआ है त्रीवीद शक्ती का सामर्त है आपके वोट में है आपका एक वोट यहाँ फिर से भाजपा की सरकार बनाने जा रहा है आपका वही वोट दिल्ली में मोदी को मजबूत करेगा और आपका वही वोट ब्रश्टाचारी कॉंग्रेस को MP की सरकार से सो कुछ दुर्ट ले जाएगा यानि एक वोट तीन कमाल साथियों मैंने अपने राजनिती जीवन में बहुत से चुनाव देखे हैं और बर्शो तक तो मैं चुनाव लडाता रहा है मैं कभी लड़ा नहीं लेकिन बाद में लड़ने की नौ बता गई है लेकिन इस बार मत्रदेश का चुनाव बड़ा ही दिल्चस्प है और मैं देख रहा हूं इस बार मत्रदेश का भैविश मेरी माता ये बहने ताय करने वादी है मत्रदान में अभी इतने दिन बचे हैं लेकिन उससे पहले ही कॉंग्रेस का जूट का गुबारा पंक्चर हो गया फूट गया है कॉंग्रेस के जूट के गुबारे की हवा निकल गई है और आपने देखा है ना जब गुबारे की हवा तेजी से निकलती है तो वो कैसे लड़ खड़ाता है सोर मचाता हुआ इधर उदर जाता है वैसे ही हारते हुए कॉंग्रेस के नेता इधर उदर भागते हुए अब सिर्फ शोर ही शोर मचा रहे है कॉंग्रेस के पास MP के विकास का कोई रोड मैप नहीं और इसलिए कॉंग्रेस के ठके हारे चहरों में यहां के युवाओं को कोई भविश्य नहीं दिखता है इसलिए MP को भाजपा पर भरोसा है MP को मोदी की गारंटी पर भरोसा है और यह भरोसा इतले है कि हर देश्वासी जानता है कि मोदी की गारंटी यानि हर गारंटी पूरी होने की गारंटी मेरे परिवार जनों आज कल मैं जहां भी जाता हूं वहां अयोध्या में बन रहे प्रभुराम के भवे मंदिर की चर्चा चलती है पूरे देश में खुशी की लहर है सवभाग्य से भरे इस पावन कालखन में मेरे मन में एक बात बार बार आती है और जो बड़ों से सुना हुआ है वो बात हर पल मेरे कान में गुंती रहती है मेरे मन को अंदोलित करती रहती है और मुझे तेज गती से दोड़ने की प्रेना देती है और बार बार मैं उसका स्मरन करता हूँ जहां कहा गया है राम काज किने बिनू मोही कहा विश्राम अब रुकना नहीं है ठकना नहीं है और विश्राम का तो सवार पैदा ही नहीं होता यहां की भाजपा सरकार को दस साल तक केंद्र की कॉंग्रेस सरकार ने हर काम में रोडे अटकाए काम करने नहीं दिया रुकावटे परदा की अभी 2014 में ही तो मत्रप्रदेश को डबल इंजीन की डबल ताकात मिली है MP को जिस अंधेरे कुए में कॉंग्रेस ने धकेल दिया था उस अंधेरे कुए से भाजपा MP को बहार निकाल पाई है अब तेज विकास का समय आया है सबके विकास का समय आया है दलीत पीडीत शोशीत वंचीत पिछडे आदिवासी गरीब नवजवान किसान हर किसी को अब उसका हक मिलेगा मेरे परिवार जनों गरीब की बहुत बड़ी चिंता होती है कि उसके पास अपना पक्का घर कब होगा होती एक नहीं होता है जिन्दगी के में जिसके पास कोई अता पता नहीं है उसको एक पता चाहिए उसे अपना एक घर चाहिए वो अपने पक्के घर के लिए पाई पाई जोडने की कोशिश करता था पैसे बचाने की कोशिश करता था लेकिन कॉंग्रेस के राज में चारों तरफ ऐसा ब्रस्टा चार था कि गरीब के पक्के घर का सपना चकना चूर हो जाता था भाजपा सरकार ने देश के गरीब के सपने को पुरा करने के लिए दिन रात एक कर दिया है बीते दस वर्षों में चार करोड से अधीक गरीब परिवारों को हमने पक्का घर दिया है मैं ज़र आप से पूछना चाहता हूं मैंने क्या कहा कितने गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं कितने कितने यह चार करोड बहुत बड़ा आंकड़ा होता है दुनिया के लोग जम मेरे से सुनते हैं तो अच्रज हो जाता है चार करोड गर कई देशों के ते इतनी आबादी नहीं होती है इतने हमने गर बना दिये हैं और साथियों हम तो भक्ती में डुबे वह लोग है और इसलिए जब भव्य राम मंदिर बनाते हैं तो वो भी उसी भक्ती से और चार करोड गरीब के घर बनाते हैं वो भी उसी भक्ती से बनाते हैं हम लोग तंत्र का भव्य मंदिर नया संसद्ध भवन बनाते हैं तो हम तीस हजार पंचायतों के भवन भी उसी संवेदान की संसद्धा के साथ बनाते हैं और मुझे खुशी है कि भाजपा की डबल इंजिन सरकार होने के कारण MP उन राज्यों में से एक हैं जहां गरीबों के लिए लाखों घर बनाए गए यहां सतना में भी हजारों गरीब परिवारों को पक्का आवास मिला है एक लाख बत्तीस हजार देखिए हमारा गणेश जी कह रहा है और गणेश जी के मुझे जो निकलता था ना उसका बड़ा सामर्थ होता है और जिनको अभी अपना घर नहीं मिला है मैं आपको गारंटी देने आया हूँ जिनको अभी घर नहीं मिला है यह मोदी की गारंटी है उनका घर भी बनेगा उनको भी घर मिलेगा आप साब लोग निश्चिंद रहिएगा मोदी ने आपके पक्के घर के लिए पहले ही पैसे का इंतजाम करके रखा है जैसे ही तीन दिसंबर को यहां बाज़पा सरकार लोटेगी पीएम आवास योधना का काम और तेज कर दिया जाएगा हर गरीब परिवार को पक्का घर मिलेगा यह मोदी की गारंटी है गर मतलब सिर्फ चार दिवारी नहीं जब मोदी घर देता है ना तो सारे सपनों को पूरा करने का आशियाना भी देता है सिर्फ चार दिवारे नहीं बल्कि उसमें बिजली भी है गैस कनेक्षन भी है टॉयलेट भी है नल भी और नल में जल भी है साथियों पक्के घर के साथ साथ मुप्त राशन का भी पक्का इंतजाम यह भी मोदी की गारंटी है कोई घर ऐसा नहीं होगा जहां कभी चूला भूजेगा करोना काल में मुप्त राशन देने वाली योजना हमने शुरू की थी अब मोदी ने निश्चे किया है आपको मालूम है कितना बड़ा संकर था मौत मंडरा रहा था हर लोगों को लगता था कहीं गर में कोरोना गुज गया तो गए काम से बाहर निकलना मुझ्खिल था तब मोदी ने ताय किया था मैं इस देश के किसी को भूखा नहीं रहने दूंगा गरीब क्या घर का चूला बुजने नहीं दूंगा कोई मेरे बेटे बेटी रात को भूके सोन जाएं ये रात भर मात तरपती न रहे ये मोदी ने पक्ता किया था और इसलिए मुप्तराशन देना शुरू किया था और ये मुप्तराशन की योजना ये डिसंबर मेहने में एक मेहने के बाद पूरी हो रही है लोगों ने मुझे सुझाव दिया कि मोदी जी इस पर कुछ सोच रा चाहिए डिसंबर में इसको पूरा नहीं होने जना चाहिए कि गरीबों के कल्यान का काम है आगे बढ़ाना चाहिए और मेरे लिए तो जनता जनारदन का आदर्श यही तो इश्वर का आदेश होता है और इसलिए मैंने संकल्प कर लिया है मैंने पक्का मन बना लिया है कि डिसंबर के बाद भी गरीबों के ओ मुप्त राशन की योजना पाँच साल के लिए चलाओंगा पांच साल के लिए उसको बढ़ा दिया जाएगा इससे सतना जिले के लगभग दो लाग परिवारों की राशन की चिंता कम हो जाएगी आज ऐसे लाखों परिवार करोणों लोग मोदी को आशिरवाद दे रहे हैं लेकिन गरीब के लियान की इस फैसले का कारण मोदी नहीं बल्कि आप ही लोग है आपने ही तो गरीब के बेटों को दिल्ली बेजा है अब गरीब का बेटा गरीब के लिए तो काम करेगा आपके लिए ही तो काम करेगा आप ही तो मेरा परिवार है मेरे देश्वासियों यह मोदी है जिसने चार करोड घर बनाएं यह मोदी है यह मोदी है जिसने चार करोड घर बनाएं लेकिन खुद के लिए घर नहीं बनाया है मेरे परिवार जनों गरीबों का गर हो मुपत नाशन हो मुपत इलाज हो आज इन पर भाजपा सरकार लाखों करोड पे खर्च कर रही है यानि देश का पैसा गरीबों के काम आ रहा है लेकिन जब कॉंगरेस की सरकार थी तब यह पैसा कहां जाता था तब देश का लाखों करोड रुप्यां तूजी गोटाले में जाता था कोईला गोटाले में जाता था कॉमन विल्ड गोटाले में जाता था हेलिकॉप्टर गोटाले में जाता था और मोदी ने ये सारे गोटाले बंद कर दिये कॉंग्रेस के करप संकाल में जो बिचुवलियों की मोज थी उसको भी मोदी ने ताला लगा दिया भाजपास सरकार ने सरकारी योजनाओं का पैसा गरीबों के बैंक खातों में सीधे ट्रांसपर करना चुरू किया आप कलपना कर सकते हैं दस साल में भाजपास सरकार ने 33 लाग करोर रुपे सीधे गरीबों के बैंक खातों में भेजे हैं और इसमें से एक उरुपिया भी इधर का उदर नहीं हो पाया साथ यो कॉंग्रेस किस तरह गरीमों का हग चिंती हैं उसका जीता जाता प्रमाने फर्जी लाभार्थी गोटाला जितनी मद्यप्रदेश की आबादी है जितनी 36 गड़ की आबादी है दोनों को मिला दे उतने ही फर्जी लाभार्थी कॉंग्रेस ने देश भर में कागजों में पैदा कर दिये दिसका जन्म नहीं हुआ वो लाभार्थी बन जाता था यानि करीब करीब 10 करोड फर्जी नाम ऐसे थे जिनका असल में जन्म भी नहीं हुआ था लेकिन कॉंग्रेस सरकार उनके नाम पर तीजोरी से पैसे निकालती थी और पैसे गायब हो जाते थे लोग कॉंग्रेस के चेले चपाटाओं के जेब में चले जाते थे उनके दलानों के हवाले कर दिया जाता था भाईयो बेहनों इसलिए जब गरीब के राशन के दुकान पर जाता था तो गरीब को पता चलता था कि उसका राशन तो कोई और ले गया जब किसी जरुरत लेकिन वह सीधी कॉंग्रेस से चेले चपाटों की तीजोरी में जमा हो जाती थी लूट का खेल ऐसे ही चल रहा था लेकिन कॉंग्रेस का दुर भाग्या और कॉंग्रेस का दुर भाग्या आप ने एक चोगिदार को बिठा दिया 14 में बोधी आ गया और मैंने कॉंग्रेस के फर्जी लाबार्दी गोटाले पर ब्रेक लगा दी इस जो 10 करोर फर्जी लाबार्दी कॉंग्रेस ने कांगेजों में पैदा कर रखे थे हमने उन्हें भी बार निकाल दिया आज इस बैज़र से घरीबों के पौने तीन लाख करोड फिय याद करो पौने तीन लाख करोड ब्रुपिय कितने inks हैं पौने तीन-लाख करोड कितने हैं जर्ञा और बूलियाँ आपके पैसे मैंने बचाएं कितने हैं पौने तीन लाग करोड जो सरकारी तीजोरी से चेले चपाटों के कॉंग्रेस के दलालों की तीजोरी में जाने थे उसको मोदी ने बचा करके आपके हवाले कर दिया है यह काम किया है जी अब आप सोचिए जब कॉंग्रेस को उसके चेले चपाटों को उसके दलालों को इतना बड़ा नुक्षान हो गया प्रस्टाचार की काली कमाई को मोदी ने रोक दिया तो मोदी का क्या करेंगे क्या करेंगे गाली देंगे के नहीं देंगे गाली देंगे के नहीं देंगे नहीं देंगे दुकाने बंद करके रखी है और मोदी को कौन लाया के कौन लाया मोदी को मोदी में हिम्मत कहां से आई यह देश की जनता है जो मोदी को लाई है और देश की जनता क्या अशिरवाद है जिससे मुझे टाकप अई है इसलिए कॉंग्रेस अपने सारी दुश्मनी मोधी के साथ ही देश की जंता से भी निकाल रही है वो सिर्म मुझे नहीं आपको भी परिशान करने पर लगे हुई है मेरे परिवार जनों, बंतप देश के मेरे पहरे भाई और भेनों आपको बरियक सिख्याथ जरूर रखनी है कभी मद बुलिये कॉंग्रेस आई, तबाहिल आई जहां जहां कॉंग्रेस आई, वहां वहां तबाहिल आई अगर गलती से भी कॉंग्रेस आ गई तो फिर तो आपको सरकार से मिलने वादी सारी मदर ये बंद कर देंगे कॉंग्रेस आई तो मुफ्त राशन मिलना बंद हो जाएगा कॉंग्रेस आई तो मुफ्त इलाज मिलना बंद हो जाएगा कॉंग्रेस आई तो किसान समान निजी के पैसे मिलने बंद हो जाएंगे यहां जो सिवराजी की सरकार ने लाली बहना लाली लक्ष्मी जैसी योजनाय चलाई हैं यह उनको भी नहीं छोड़ेंगे इसलिए आपको अपना एक-एक वोट को कमल के फूल पर डाल कर कॉंग्रेस के घोटाले बाज़ों को रोकना है आप मेरी एक बार और आखिर रियाद रखिएगा यहां MP में कॉंग्रेस ते आपके सामने दो ऐसे नेता खड़े किये हैं जो कई वर्दसकों से मतर भड़ेस कॉंग्रेस को चलाते है अब आज क्या काम करे हैं जो को नों कपड़ा फाड़ नेता बन गए हैं वारू ऐक तूर दूसरे के कपड़े ठाट रहे और जोख ऐब अपने समर्थ हो के तो तो तूसकी कपड़े पाड़ वो अपने चेलों को कहता है तुम उसके कपड़े फार यही नेता MP को दसों तक अबाव में रखने वाले MP को बंचित रखने के लिए जिम्मेदार है यह आपके बहतर भविश्च का भरोसा कभी नहीं दे सकते हैं इनका तो अभी बस एकी एजंडा है 33 दिसंबर को भाचपाते हारने के बाद मद्दप्रदेश कॉंग्रेश पर किसका बेटा कभ्या करेगा उनकी लड़ाई यह है अपने बेटों को सैट करने में वो पूरे मद्दप्रदेश को अपसेट करने में लगे हुए है कि जिनको सिर्फ अपने बेटों के ही चिंता है वो MP के गरीब बंचीत मद्दंबर के बेटे बेटियों के चिंता ही नहीं कर सकते मेरे परिवार जिनों सतना सहीत पुरे भिंद्देश शेतर के विकास हुए हमें मिलकर तेज़ करना है बाद्दबा सरकार इक्षेतर के परे मुझा प्राइब कर दो